Hello friends, welcome to GK study. तो आज डिस्कस करने वाले हैं क्लास सेकंड के बारे में, जो कि आपकी जेओए नौ सौ उनतालीस से रिलेटेड है। आप सभी को पता ही होगा कि इसकी एग्जाम डेट जो है वो अनाउंस हो चुकी है। तो इसके बारे में जो है वो सेकंड क्लास के बारे में बात करेंगे और कुछ ऐसे क्वेश्चन हम डिस्कस करने की कोशिश करते हैं जो थोड़े से यूनिक होते हैं या फिर जो घुमा फिरा के पूछे जाते हैं। मैक्सिमम क्वेश्चंस का आंसर जो है वो मैक्सिमम आपको पता ही होता है, सेम टाइप का ही होता है, बट क्वेश्चन किस किस तरीके से पूछे जा सकते हैं उसको यहाँ पर हम आपको बताने की कोशिश करते हैं। और अपनी तैयारी जो है वो अच्छे से रखिएगा। जिनका आठ सौ सत्रह नहीं हुआ है, नौ सौ तीन नहीं हुआ है, या फिर टाइपिंग टेस्ट में जो रह गए हैं, तो अब आपके पास एक और मौका है जिसको आपको छोड़ना नहीं है। ठीक है, बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन के बारे में। The IETF standards documents are called. जो आईईटीएफ, आईईटीएफ की फुल फॉर्म होती है आपकी इंटरनेट इंजीनियरिंग टास्क फोर्स। ठीक है, इंटरनेट इंजीनियरिंग टास्क फोर्स। ठीक है, अगर आपसे मतलब कि फुल फॉर्म पूछ ली जाए तो इन, इंटरनेट इंजीनियरिंग टास्क फोर्स एक तरह की ये जो है वो स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन है। तो इसके जो स्टैंडर्ड्स डॉक्यूमेंट होते हैं उसको जो है वो क्या कहा जाता है? आपके पास चार ऑप्शन जो है वो दिए गए हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका आरएफसी। ठीक है, बात करें अगर आरएफसी के बारे में तो RFC stands for request for comments. ठीक है, ये याद रखिएगा, आरएफसी की फुल फॉर्म जो होती है वो होती है आपकी request for comments, and they are document that describe methods, behaviors, research और innovations application to the working of the internet. जो भी एप्लीकेशन होती है उनके बिहेवियर के बारे में, उनके मेथड्स क्या होते हैं, उनकी रिसर्च क्या होती है, उनकी इनोवेशंस क्या होती है, इन सब के बारे में कौन बताता है? वो बताता है आपका आरएफसी। आरएफसी की फुल फॉर्म होती है आपकी रिक्वेस्ट फॉर कमेंट्स। ठीक है जी, और ये किसके स्टैंडर्ड डॉक्यूमेंट होते हैं? ये होते हैं आईईटीएफ के, यानी कि इंटरनेट इंजीनियरिंग टास्क फोर्स। तो आई थिंक आपको ये चीज समझ आ गई होगी और आई होप आपने पहले भी जो है ये क्वेश्चन पढ़ा होगा। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपने पहले से ही पढ़े हो, बट कोशिश हमारी यही रहती है कि थोड़े सेपरेट क्वेश्चन जो है वो आपको करवाए जाएं। आगे बढ़ने से पहले आपके लिए जो है वो नई टेस्ट सीरीज लॉन्च कर दी गई है अप्रैल दो हज़ार बाईस के लिए स्पेशल, जिसमें आपको जो है वो थोड़े टफ टाइप के क्वेश्चन जो है वो कंप्यूटर क्वेश्चन दिए जाएंगे। पंद्रह मॉक टेस्ट हैं, इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में है। Pariksha App का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। कूपन कोड आपको यूज करना है GKSTUDY50, जिससे आपको डायरेक्टली फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट जो है वो इंस्टेंट मिल जाएगा। तो अभी ये फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट हंड्रेड स्टूडेंट के लिए चलाया गया है, तो आप देख लीजिए आपको ज्वाइन करना है कि नहीं करना है। पंद्रह टेस्ट मिलेंगे कंप्यूटर के, डेमो टेस्ट आपको एक मिलेगा जिसमें आप दे सकते हैं। तो आपको डेट वाइज पता लग जाएगा शेड्यूल की कब कब जो है वो आपके ये दिए गए हैं। ठीक है, तो अप्रैल दो हज़ार बाईस के लिए एक और भी है आपका, ठीक है, अलाइड मतलब कि एंड उसका जेओ का चलाया गया है, वो आपने ऑलरेडी ज्वाइन किया हुआ है। इसके अलावा आप टीचिंग ऑफ महात्मा गांधी, ठीक है, एचपीजी के और Current Affairs के, इनको भी जाकर जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। कूपन कोड जो है वो आपका सेम ही रहेगा, बट स्पेशली जो फोकस आपके लिए लेटेस्ट लॉन्च किए गए हैं वो आपके joa IT के किए गए हैं अप्रैल को मद्देनजर रखते हुए, तो ये आप ज्वाइन कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं।
The structure और format of data is called, जो आपका डेटा का स्ट्रक्चर होता है या फिर फॉर्मेट होता है उसको निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है। चार आपके पास ऑप्शन दिए गए। कोशिश ये कीजिए कि आप जो है वो साथ साथ बता पाए ताकि आपकी एक तरह से जो है वो तैयारी हो जाए। ठीक है जी, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका सिंटैक्स, याद रखिएगा। ठीक है, सिंटैक्स क्या होता है? द स्ट्रक्चर और फॉर्मेट ऑफ डेटा। देखिए the structure and format of data are defined using syntax. ठीक है, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है। ठीक है, और अगर बात करें आपकी सिमेंटिक्स की, तो semantics defines how a particular pattern to be interpreted and what action is to be taken based on that interpretation. ठीक है, मान लीजिए आपसे पूछ लिया जाए कि देखिए कि how a particular pattern to be interpreted and what action is to be taken based on that interpretation, तो इसको क्या कहेंगे? तो इसको कहेंगे आपका सिमेंटिक्स। ठीक है, तो दोनों की मैंने आपको बता दी, सिंटैक्स क्या होता है, सिमेंटिक्स क्या होती है, तो दोनों को चीजों को जो है वो आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट की बात करते हैं, communication between a computer and a keyboard involves dash transmission. जो भी मान लीजिए आपका एक सिस्टम है, ठीक है, जो आपका कंप्यूटर होता है और जो आपका कीबोर्ड होता है उसके बीच में जो कम्युनिकेशन होता है, ठीक है, जो सॉरी ट्रांसमिशन होता है, ठीक है, वो जो कम्युनिकेशन होता है वो किस टाइप का ट्रांसमिशन जो है वो इंक्लूड करता है, ये आपको बताना है। ट्रांसमिशन के बारे में अगर आपने नहीं पढ़ा है, अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो 817 के ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई थी डिटेल में, प्लेलिस्ट में जाकर आप चेकआउट कर सकते हो। वहां पर आपको जो है वो ट्रांसमिशन के टाइप क्या होते हैं, नेटवर्किंग क्या होती है, ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होते हैं, सब कुछ जो है वो मिलेगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका सिंप्लेक्स। ठीक है, जो आपका कम्युनिकेशन होता है किसी भी कंप्यूटर के बीच में और कीबोर्ड के बीच में, वो आपका सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन होता है। ये चीज आपको याद रखनी है। ठीक है, In simplex transmission, data flows in single direction, which in this case refers to the data flowing from the keyboard to the computer. ठीक है, देखिए जो सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन होता है उसमें क्या होता है कि डेटा जो होता है वो आपका एक ही डायरेक्शन में ट्रांसमिट होता है। ठीक है, अब मान लीजिए आप इस तरीके से समझ लीजिए, ठीक है, ये कीबोर्ड है और यहां पर आपका कंप्यूटर है, तो आप कीबोर्ड से इंस्ट्रक्शन जो है वो कंप्यूटर में डालते हो, यानी कि डेटा आपका जो है वो वन लाइनर ट्रांसमिट हो रहा है। ऐसा तो नहीं है ना कि कंप्यूटर से आप कीबोर्ड में डेटा ट्रांसफर करते हो। ठीक है, तो यहां पर जो है वो आपका सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन फॉलो होता है। अब आपको हाफ डुप्लेक्स के बारे में भी पता होना चाहिए, फुल डुप्लेक्स के बारे में भी पता होना चाहिए, तो इनको आप जाकर वीडियो में देख सकते हो। Another example would be of the mouse. ठीक है, माउस का भी सेम एग्जांपल रहेगा कि माउस से आप जो है वो स्क्रीन पर क्लिक वगैरह करते हो, कमांड देते हो, बट कंप्यूटर से तो माउस में कोई कमांड नहीं जाती है ना। तो ये चीज आपको याद रखनी है कि जो आपका डेटा फ्लो एक ही सिंगल डायरेक्शन में होता है उसको आपका बोला जाता है सिंप्लेक्स। ठीक है, समझ गए होंगे कीबोर्ड आपका माउस जिस चीज का उदाहरण है, मतलब वो चीज है जहां से आप सिर्फ एक कमांड दे रहे हो, वापस आपकी कोई कमांड जो है वो नहीं आ सकती।
अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, आपने पढ़ा भी होगा। The first network was called, जो फर्स्ट नेटवर्क था उसको जो है वो क्या कहा जाता था, ठीक है। आज के जो क्वेश्चन है वो ज्यादातर नेटवर्किंग पर ही बेस्ड है, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका आर्पनेट, ठीक है। सही आंसर इसका ARPANET. ARPANET stands for advance research project agency, ठीक है। सबसे पहले आपको आर्पनेट की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए कि advance research project agency network जो है वो आर्पनेट की फुल फॉर्म है। It was the first network to be implemented which use the TCP IP protocol. कौन सा प्रोटोकॉल यूज करता है भाई? टीसीपी आईपी यूज करता है। प्रोटोकॉल के ऊपर भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाई है और 1969 में जो है इसको फाउंड किया गया था। तो पहली चीज तो कि भाई इसकी फुल फॉर्म क्या होती है वो आपको पता होनी चाहिए। सेकंड क्या है कि कौन सा जो है वो प्रोटोकॉल यूज करता है, टीसीपी आईपी यूज करता है। तीसरा कब इन्वेंट किया गया था, 1969 में। तो तीन तरीके के आपके क्वेश्चन बन गए। और फर्स्ट नेटवर्क अगर आपसे पूछ लिया जाता है, वैसे ये पूछा नहीं जाएगा ज्यादा, अगर कई बार पूछ लिया जाता है, ठीक है, तो आर्पनेट जो है, आर्पनेट आपको पता होना चाहिए। आर्पनेट की फुल फॉर्म कब बनाया गया था और कौन सा जो है वो ये आपका प्रोटोकॉल यूज करता है। प्रोटोकॉल के ऊपर वहां पर भी मैं दोबारा से बोलूंगा कि आप एक बार जाइए वीडियोस को चेक कीजिए, प्रोटोकॉल के ऊपर भी डिटेल में वीडियो बनाई गई है, ठीक है जी। आगे बात करते हैं, बट उससे पहले करंट अफेयर आपको पता ही है एग्जाम के लिए कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। और हर एक एग्जाम में, कोई भी आपका छोटा लेवल का एग्जाम हो या फिर हाई लेवल का एग्जाम हो, करंट अफेयर आपसे पूछे ही जाते हैं। तो करंट अफेयर के ऊपर एक शॉर्ट्स चैनल जो है वो हमने बनाया है, ठीक है, जिसमें आप जो है वो कुछ ही एक छोटी सी वीडियो में जो है वो करंट अफेयर को समझ सकते हो, उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ले सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला है हमारे अदर चैनल का करंट अफेयर के नाम से, उसको जाकर जो है उससे जरूर जुड़िए, उसको एक बार एनालाइज कीजिए, वहां पर आपको बहुत अच्छे जो है वो करंट अफेयर मिलेंगे जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं। बाकी आप लोगों का सपोर्ट रहा तो और भी ज्यादा उसको जो है हम ग्रो करेंगे, तो एक बार जरूर उसको विजिट कीजिएगा और उससे जुड़िएगा। क्वेश्चन की बात करते हैं, a dash is the physical path over which a message travels, ठीक है। इनमें से कौन सा जो है वो फिजिकल पाथ होता है जिसमें कोई भी मैसेज होता है वो ट्रैवल करता है, ठीक है। मैसेज आपका ट्रैवल करता है, एक जगह से दूसरी जगह जा रहा है, तो कौन सा पाथ जो है वो आपका जाना जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका मीडियम, ठीक है, याद रखिएगा। तो message travel from sender to receiver via physical path called the medium using a set of methods rules called protocol. देखिए ध्यान से समझिएगा, मैसेज ट्रेवल करते हैं, ये सेंडर है, मान लीजिए ये आप हो, ठीक है, और ये आपने एक मैसेज भेजा जो कि गया एक रिसीवर के पास, ठीक है, तो ये जो ट्रैवल करता है इसको बोला जाता है मीडियम, ठीक है। और कुछ मेथड होते हैं यहां पर, कुछ रूल्स होते हैं कि भाई इस रूल्स के अकॉर्डिंग जो है ये मैसेज ट्रैवल करेगा, ठीक है, इसको इस तरीके से कोड किया जाएगा, उसको क्या बोला जाता है, जो भी सेट होता है मेथड और रूल का, उसको बोला जाता है आपका प्रोटोकॉल।
ठीक है, तो अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि भाई जब भी मैसेज जो है वो ट्रैवल करता है तो एक सेट होता है मेथड का और रूल्स का, उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है आपका प्रोटोकॉल। तो मैं यही बोल रहा था प्रोटोकॉल के बारे में आपको पता होगा, बट क्वेश्चन पूछने के तरीके जो हैं वो बहुत सारे होते हैं, तो उस चीज को समझना आपको ज्यादा जरूरी है। मीडियम्स कैन बी गाइडेड और अनगाइडेड। ठीक है, अब इसके बारे में मैंने 817 में पढ़ाया है अच्छे से कि गाइडेड मीडिया क्या होता है, ठीक है, अनगाइडेड मीडियम्स क्या होते हैं, तो ये भी आप जो है वो पढ़ लीजिएगा। गाइडेड जिसमें वायर्ड यूज होती है और अनगाइडेड जिसमें वायरलेस होता है, कोई भी आपका यूज नहीं होता है, वायरलेस होता है। ठीक है जी, तो ये चीज आपको जो है वो समझनी है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, which of this not a network edge device, इसमें से कौन सा जो है वो नेटवर्क एज डिवाइस जो है वो आपका नहीं है, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका स्विच। ठीक है जी, तो network edge devices refers to host system which can host application like web browser. ठीक है, कौन से नेटवर्क एज डिवाइसेस कौन से होते हैं, जो एक टाइप के होस्ट सिस्टम होते हैं। ठीक है जी, और ये क्या करते हैं, एप्लीकेशन को होस्ट करते हैं, जैसे कि जो है वो आपके वेब ब्राउजर टाइप होते हैं। A switch can not operate as a host. ठीक है, जो आपके स्विच होते हैं उनको आप ऑपरेट नहीं कर सकते as a host but as a central device. ठीक है, आप सेंट्रल डिवाइस की तरह उनको यूज कर सकते हैं, बट आप जो है उनको होस्ट की तरह यूज नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये चीज जो है वो आपको याद रखनी है। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका स्विच। ठीक है, और एक चीज मैं आपको और बता दूं, जो हमने मॉक टेस्ट अभी अप्रैल के लिए यूज किए हैं, ठीक है, मतलब कि लॉन्च किए हैं, जिनको आप ज्वाइन करोगे, उसमें ज्यादातर फोकस जो किया गया है वो आपका लैंग्वेज वाले क्वेश्चन पर किया गया है, यानी कि सी प्लस प्लस, सी हो गया, एच टी एम एल हो गया, ठीक है, क्योंकि बेसिक वगैरह तो सारा कुछ आप कर ही लेते हो। ठीक है, तो ये वाले क्वेश्चन जो है वो बेसिक्स आपका किया गया है। तो हंड्रेड के लिए पहले डिस्काउंट चलाया गया है फिफ्टी परसेंट, तो आप देख लीजिएगा, उस हिसाब से आपको जो है वो ज्वाइन करना है। जितनी जल्दी ज्वाइन करोगे, वीडियो को रोके, उतना जल्दी जो है वो आपका फायदा होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, a dash set of rules that governs data communication. ठीक है, सेट ऑफ रूल्स इनमें से कौन सा है जो कि डेटा कम्युनिकेशन को गवर्न्स करता है। ठीक है, चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका सही आंसर है प्रोटोकॉल। ठीक है, देखिए क्वेश्चन को अगर आप समझे होंगे तो आपको इजीली जो है वो आंसर पता लग गया होगा। In communications a protocol refers to a set of rules and regulation that allow a network of nodes to transmit and receive information. वही वाली बात होगी कि सेंडर ने मैसेज भेजा, ठीक है, रिसीवर के पास, तो जो भी आपके सेट ऑफ रूल रेगुलेशन होगी वो सेट करेगा आपका प्रोटोकॉल। ठीक है, मतलब कि वही प्रोटोकॉल बोला जाता है उस सेट ऑफ रूल्स को। ठीक है, वही क्वेश्चन जो है वो यहां पर पूछा गया है। ठीक है जी, Each layer in the network model has a protocol set. For example, the transport layer has TCP and UDP protocol. अब ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको पता होनी चाहिए लेयर्स कौन कौन सी होती है। OSI मॉडल के ऊपर वीडियो बनी गई बनी हुई है, ठीक है, आप जाकर जो है वो चेकआउट कीजिएगा प्लेलिस्ट में 817 की वीडियोस जो है, ठीक है, तो उसमें OSI पढ़िएगा तो आपको पता लगेगा कि लेयर्स कौन कौन सी होती है, कौन कौन सी लेयर का क्या क्या नाम होता है, क्या क्या वर्क होता है और कौन कौन से जो है वो प्रोटोकॉल उस पर वर्क करते हैं। तो इनसे एक क्वेश्चन आपका डेफिनेटली बनेगा। देखिए दोबारा बना के कोई फायदा नहीं है, उसमें मैंने अच्छे से आपको समझाया है, तो आप उसको जो है वो एक बार जरूर जो है वो देखिएगा। बाकी मैं टेलीग्राम पर जो है वो शेयर कर दूंगा उन वीडियो के लिंक। आप टेलीग्राम पर अगर हमसे नहीं जुड़े हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। सेकंड चैनल का भी, टेलीग्राम का भी, सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। ऑफिशियल GKSTUDY के नाम से है, वहां पर आपको वीडियोस में शेयर कर दूंगा, तो आप उनको वीडियो को वॉच आउट कीजिएगा, अच्छे से समझिएगा और अपनी तैयारी को जो है वो बेस्ट कीजिएगा, ठीक है जी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Three or more devices share a link in dash connection, ठीक है। जो तीन से चार या तीन से ज्यादा डिवाइसेस होते हैं वो एक लिंक शेयर करते हैं किस कनेक्शन पर, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका मल्टी पॉइंट, ठीक है, मल्टी पॉइंट बोलेंगे उनको। A multi-point communication is established when three or many network nodes are connected to each other. जब आपका तीन या उससे ज्यादा जो आपकी नेटवर्क नोड्स होती है वो कनेक्ट होती है तो उसको बोला जाता है आपका मल्टी पॉइंट कम्युनिकेशन, ठीक है। Frame relay, Ethernet and ATM are some example of multi point connection. अब मान लीजिए आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है भाई एटीएम जो है वो किस टाइप का कनेक्शन है, ठीक है, यूनी पॉइंट है, मल्टी पॉइंट है, पॉइंट टू पॉइंट है, तो आप उसका आंसर लगाओगे मल्टी पॉइंट, ठीक है जी। इथरनेट किस टाइप का है, आपका मल्टी पॉइंट है। तो इस तरीके से आप जब डिटेल में पढ़ते हो तो आपकी उस तरीके से अच्छे से तैयारी हो जाती है। तो इसका आंसर होगा मल्टी पॉइंट। आई होप आपको समझ आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Which of the following computer networks is built on the top of the another network, ठीक है, इनमें से कौन सा कंप्यूटर नेटवर्क जो है वो दूसरे नेटवर्क, मतलब कि दूसरे नेटवर्क के ऊपर जो है वो बिल्ड किया जाता है, ठीक है। तो इसको तो आप ऑप्शन देख के समझ जाओगे, ओवरले नेटवर्क। ओवरले का मतलब क्या होता है, एक के ऊपर एक, ठीक है, ओवरले करना, तो ये आप समझ गए होंगे। An overlay network is a computer network that is built on the top of another network. किसी और अनदर नेटवर्क के ऊपर जो है वो नेटवर्क जब क्रिएट किया जाता है तो उसको ओवरले नेटवर्क जो है वो बोला जाता है। Some examples of an overlay network कौन कौन से हो गए, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क जिसको बोला जाता है वीपीएन। आप वीपीएन का यूज करते होंगे, ठीक है। मान लीजिए आपने कहीं और कनेक्शन करना है जो कि अलाउड नहीं है, आप वीपीएन का आपने यूज एक ना एक बार किया होगा, तो वो क्या होता है कि एक नेटवर्क के ऊपर आप दूसरा नेटवर्क जो है वो क्रिएट करते हो, ठीक है। तो वीपीएन का आप यूज करते हो, तो ये वीपीएन किसका एग्जांपल है, वीपीएन एग्जांपल है आपका ओवरले नेटवर्क का, ठीक है। उसके बाद P2P यानी कि पीयर टू पीयर नेटवर्क, ये भी आपका एग्जांपल है ओवरले नेटवर्क का। वीपीएन से तो आई थिंक आप समझ रहे होंगे, बहुत बार जो है वो वीपीएन लोग यूज करते हैं। कोई साइट ऐसी है जो बैन है उसको आपको ओपन करना है तो आप वीपीएन यूज करते हो और कहीं और का नेटवर्क कनेक्शन जो है वो लेते हो। तो उसके बाद क्या होता है कि जो आपका नेटवर्क है उसके ऊपर एक और नेटवर्क जो है वो क्रिएट हो जाता है, ओवरले नेटवर्क जो है वो उसको बोला जाता है। आई थिंक आपको इतना तो समझ आ गया होगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। In computer networks nodes are, चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं जिनको आपको पढ़ना है, ठीक है। The computer that originates the data, the computer that routes the data, ठीक है, नोड्स के बारे में आपको बताना है, the computer that terminates the data. तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। तो सभी आंसर जो है वो इसके सही है।
In a computer network, a node can be anything that is capable of sending data or receiving data or even routing the data or its destination. Routers, computers and smartphones are some example of network nodes. ठीक है, राउटर हो गए आपके, कंप्यूटर हो गए, स्मार्टफोन हो गए, ये आपके नेटवर्क नोड्स के जो है वो एग्जांपल है। तो इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो आपको अच्छे से रीड कर लेने हैं। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Communication channel is shared by all the machines on the network in what? ठीक है जी, जो कम्युनिकेशन चैनल होते हैं वो शेयर किया जाते हैं, ठीक है, सभी मशीन्स के द्वारा कौन से नेटवर्क पर। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका ब्रॉडकास्ट नेटवर्क। ठीक है, फर्स्ट आंसर इसका सही है। ब्रॉडकास्ट नेटवर्क को देख लेते हैं। In a broadcast network information is sent to all station in a network, whereas in a multicast network the data और information is sent to a group of station in the network. देखिए क्या है, जो ब्रॉडकास्ट नेटवर्क होता है उसमें जो इंफॉर्मेशन सेंड होती है, ठीक है, वो सभी स्टेशन को एक सिंगल नेटवर्क में होती है। ठीक है, where as a multicast network होता है जो डेटा और इंफॉर्मेशन होती है वो ग्रुप में सेंड होती है। ठीक है, ये याद रखिएगा। In unicast network information is send to only one specific station. एक सिंगल स्पेसिफिक स्टेशन को जो अगर आपको सेंड करनी है तो यूनिकास्ट नेटवर्क यूज होता है। ठीक है, the broadcast address of the network is the last assigned address of the network. ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो आपका ब्रॉडकास्ट नेटवर्क होगा। नेक्स्ट है Bluetooth is an example of what. ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, आपने पढ़ा भी होगा। ब्लूटूथ जो है वो किसका एग्जांपल है? कमेंट करके बताइएगा कि ब्लूटूथ की जो है वो कब इसको फाउंड किया गया था और किसने जो है वो फाउंड किया था। ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी सा है, बहुत सारी जगह अलग अलग इसकी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी, तो आपको कमेंट करके बताना है। ठीक है, और आप कमेंट करोगे तभी मजा आता है पढ़ाने में, तो ये चीज याद रखिएगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका फर्स्ट, पर्सनल एरिया नेटवर्क। ठीक है, पैन। कई बार क्या होता है, एक चीज याद रखिएगा, ऑप्शन में कई बार दिया होता है WPAN, यानी कि वायरलेस पर्सनल एरिया नेटवर्क, तो ये भी आपका आंसर जो है वो सही होगा। तो ब्लूटूथ कमेंट करके जरूर बताइएगा किसने खोज करी थी और कब की थी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। ठीक है यार, यहां पर देख ही लेते हैं, Bluetooth is a wireless technology used to create a wireless personal area network. देखिए यहां पर आ ही गया है, ठीक है, WPAN, तो ये देख लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट की बात करते हैं। A dash is a device that forwards packets between network by processing the routing information included in the packet. ठीक है, ये तो आपको यहां पर आंसर दिख ही गया होगा क्योंकि ये हाइड करना स्किप हो गया है। तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका राउटर। अ राउटर के बारे में जान लेते हैं। A router is a networking device that forwards data packets between computer network. जो आपका कंप्यूटर नेटवर्क होता है उसके बीच में जो डेटा के पैकेट्स होते हैं, अब ये क्या होते हैं ये आपको समझ आएगा जब आप डिटेल्ड वाली वीडियो देखोगे, तो उसको सेंड करने का काम करता है आपका router. Routers performs the traffic directing function. ठीक है, डायरेक्शन का काम जो है वो क्या होता है आपका राउटर का होता है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। A list of protocols used by a system, one protocol per layer is called what? ठीक है, एक लिस्ट जो प्रोटोकॉल्स की यूज की जाती है किसी सिस्टम के द्वारा, तो वन प्रोटोकॉल जो पर लेयर होता है उसको क्या कहा जाएगा? जो अलग अलग लेयर्स होती है उस पर प्रोटोकॉल जो होता है वन प्रोटोकॉल पर लेयर, उसको क्या कहा जाएगा? चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो है आपका प्रोटोकॉल स्टेक। ठीक है, याद रखिएगा। तो a protocol stack refers to a group of protocols that are running concurrently that are employed for the implementation of network protocol suite. ठीक है, सेट ऑफ जो ग्रुप ऑफ प्रोटोकॉल्स होता है, ठीक है, उसको जो है वो आपका प्रोटोकॉल स्टैक जो है वो कहा जाता है। ये चीज सिर्फ आपको याद रखनी है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, नेटवर्क कंजेशन अकर्स व्हेन. ठीक है, जो नेटवर्क कंजेशन होती हैं वो कब होती है? ठीक है, चार आपके पास ऑप्शन दिया गया है, इसका जो सही आंसर है वो है आपका first, in case of traffic overloading. जब भी आपका ट्रैफिक जो है वो ओवरलोड हो जाता है नेटवर्क के ऊपर तो उसको बोला जाता है नेटवर्क कंजेशन। ठीक है, याद रखिएगा। Network congestion occurs when traffic in the network is more than the network could handle. ठीक है, अब मान लीजिए कोई नेटवर्क है वो 100 ही ट्रैफिक हैंडल कर सकता है और उसके ऊपर 200 पहुंच जाता है, तो वो वाली कंडीशन आपकी क्या होगी, वो होगी आपकी नेटवर्क कंजेशन। ठीक है, ये याद रखिएगा। To avoid network congestion the network management uses various open loop and closed loop congestion control techniques. ठीक है, ओपन लूप होगी आपकी, क्लोज्ड लूप होगी, ऐसी टेक्निक्स को जो है वो यूज किया जाता है नेटवर्क को मैनेज करने के लिए। ठीक है जी, तो ये याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following networks extends a private network across public networks. ठीक है जी, चार आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, इसका जो सही आंसर है वो है आपका virtual private network. A virtual private network extends a private network across a public network. ठीक है, जो प्राइवेट नेटवर्क होता है उसको पब्लिक नेटवर्क में जो है वो एक्सटेंड करता है and enables user to send and receive data across shared और पब्लिक नेटवर्क्स। ठीक है, तो ये किसका काम होता है, ये होता है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क का। इसका और क्या काम होता है, it is also used to unblock website which are unavailable in certain regions. कोई ऐसा रीजन है जिसमें आपकी साइट्स जो है वो आपकी अवेलेबल नहीं है तो उनको भी जो है ये अनब्लॉक करता है। वो कौन करता है, वो करता है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। ठीक है जी, तो ये थे आपके कुछ क्वेश्चंस, आई होप आपको जो है वो पसंद आए होंगे। और बाकी किस तरीके के क्वेश्चन लगे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा। बाकी दूसरा चैनल जो करंट अफेयर का आपके लिए बनाया गया है उसको जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है, उसके साथ जुड़िएगा, तभी उसमें करंट अफेयर डालने का मजा आएगा। और अलग अलग तरीके से जो है वो करंट अफेयर डाले जाते हैं। टेलीग्राम पर आप हमें फॉलो कर सकते हो, ठीक है, साथ साथ आपको जो है वो Pariksha App पर जरूर ज्वाइन कीजिएगा। हंड्रेड के लिए बहुत बढ़िया सी प्लस प्लस और लैंग्वेजेस के क्वेश्चन आपको वहां पर देखने को मिलेंगे, ताकि आपकी अच्छे से जो है वो तैयारी हो सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।